नमस्कार, स्वागत है आप सभी का YouTube channel math in Hindi में। माहाभारत से संबंधित क्वेश्चन जो कंपटीशन एग्जाम में पूछे जाते हैं उसके 500 टॉप क्वेश्चन जो बारी बारी से एग्जाम में आते हैं उनको हम डिस्कस करेंगे और 20-20 क्वेश्चंस के हम पार्ट इसमें डिवाइड करेंगे। और ये पार्ट 1 है, इसमें पहले 20 क्वेश्चनों को हमने इंक्लूड किया है। स्पेशली हरियाणा गवर्नमेंट का कोई भी एग्ज़ाम हो, चाहे आने वाला अभी हरियाणा पुलिस का एग्ज़ाम है, चाहे htet का एग्ज़ाम है, या कोई भी हरियाणा गवर्नमेंट का जो एग्ज़ाम है उसमें माहाभारत से संबंधित लगभग 2 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये उन सभी बच्चों के लिए important रहेगा जो स्पेशली हरियाणा गवर्नमेंट के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। बाकी कंपटीशन एग्ज़ाम में भी इसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। और सबसे पहला क्वेश्चन है, माहाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला था? चार ऑप्शन है, 18 दिन, 14 दिन, 13 दिन और 21 दिन। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है, माहाभारत का युद्ध 18 दिन तक चला था। नेक्स्ट दूसरा क्वेश्चन इस वीडियो का, दानवीर कर्ण का अंतिम दान क्या था? चार ऑप्शन, तलवार, कान के कुंडल, सोने का दांत और मुकुट। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सोने का दांत। सी दूसरे क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, माहाभारत युद्ध के पश्चात जो महारथी जीवित बचे उनकी संख्या कितनी थी? चार ऑप्शन, ए 10, बी 18, सी 22 और डी 7। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो माहाभारत के युद्ध के बाद 18 महारथी थे जो जीवित बचे थे। तो बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट चौथा क्वेश्चन इस वीडियो का, गीता में मैं शब्द का प्रयोग कितनी बार हुआ है? चार ऑप्शन, 109, 101, 107 और 111। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है, गीता में मैं शब्द है वो 109 बार यूज हुआ है। बहुत बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट पांचवा क्वेश्चन इस वीडियो का, कर्ण को पालने वाली माता का नाम क्या था? चार ऑप्शन, मीरा, तुलसी, राधा और कुंती। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है, कर्ण को पालने वाली माता का जो नाम था वो था राधा। तो सी पांचवें क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट छठा क्वेश्चन इस वीडियो का, गंगापुत्र भीष्म का मूल नाम क्या था? चार ऑप्शन, आर्यवर्त, देवव्रत, पाणिनि और कुलदेव। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो गंगापुत्र भीष्म का जो मूल नाम था वो था देवव्रत। तो बी छठे क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट सातवां क्वेश्चन इस वीडियो का, निम्नलिखित में से कौन दुर्योधन की बहन थी? चार ऑप्शन दुशला, दशवत्री, अनामिका और दामिनी। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है दुर्योधन की बहन वो दुशला, ए सातवें क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट आठवां क्वेश्चन इस वीडियो का, दुर्योधन के पुत्र का नाम क्या था? चार ऑप्शन सहदेव, नकुल, जयदेव और लक्ष्मण। बहुत बार ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि दुर्योधन के पुत्र का क्या नाम था और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है डी लक्ष्मण। आठवें क्वेश्चन का आंसर है डी। नेक्स्ट नौवां क्वेश्चन इस वीडियो का, दुर्योधन के मामा शकुनी के राज्य का नाम क्या था? चार ऑप्शन गांधार, मगध, हस्तिनापुर और पांचाल। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए गांधार। दुर्योधन के मामा शकुनी। ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा गया है कि इनमें से किसका राज्य था जो गांधार था, माहाभारत के ग्रंथ के आधार पर इस तरीके से भी ये क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा गांधार। नेक्स्ट 10वां क्वेश्चन इस वीडियो का, पांडव नकुल किसका विशेषज्ञ था? चार ऑप्शन धनु विद्या, घोड़ों का, पाक विद्या और अंगराग। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है पांडव नकुल था वो घोड़ों का विशेषज्ञ था, तो बी 10वें क्वेश्चन का आंसर रहेगा। नेक्स्ट 11वां क्वेश्चन इस वीडियो का, निम्नलिखित में से अर्जुन के शंख का नाम क्या था? चार ऑप्शन पांचजन्य शंख, उदयघोष शंख, देवदत्त शंख और पाडरिक शंख। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी देवदत्त शंख। अर्जुन के शंख का नाम देवदत्त शंख था। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, काफी बार एग्जाम में ये पूछा गया है। नेक्स्ट 12वां क्वेश्चन, सूर्य के उत्तरायण होने की प्रतीक्षा करके किसने अपना प्राण त्याग किया? चार ऑप्शन द्रोणाचार्य, कर्ण, दुर्योधन और भीष्म। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है डी भीष्म, जिन्होंने सूर्य उत्तरायण की प्रतीक्षा करने के बाद अपने प्राणों का त्याग किया था। नेक्स्ट 13वां क्वेश्चन इस वीडियो का, निम्न में से कौन अश्वत्थामा की माता थी? चार ऑप्शन कल्याणी, कृपी, मुनि और सूरी। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी कृपी। अश्वत्थामा की जो माता थी वो बी कृपी थी। नेक्स्ट 14वां क्वेश्चन इस वीडियो का, अभिमन्यु के पुत्र का क्या नाम था? चार ऑप्शन परीक्षित, पवन, कर्ण और भारत। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है अभिमन्यु के पुत्र का नाम था ए परीक्षित।
तो ए 14वें क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट 15वां क्वेश्चन कि संजीवनी की खोज किसने की थी? चार ऑप्शन गुरु द्रोणाचार्य, वाल्मीकि, गुरु वशिष्ठ और गुरु शंकराचार्य। और 15वें क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है डी, गुरु शंकराचार्य ने संजीवनी की खोज की थी। नेक्स्ट 16वां क्वेश्चन, श्री कृष्ण के गुरु कौन थे? और चार ऑप्शन है श्री संदीपन, गुरु ब्रह ऋषि वशिष्ठ, ऋषि वशिष्ठ और ऋषि विश्वामित्र। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है श्री कृष्ण के गुरु थे वो थे ऋषि संदीपन। ए 16वें क्वेश्चन का सही आंसर होगा। 17वां क्वेश्चन इस वीडियो का, माहाभारत के रचयिता कौन थे? चार ऑप्शन तुलसीदास, वेदव्यास, वाल्मीकि और वशिष्ठ। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है वेदव्यास, जिन्हें माहाभारत के रचयिता कहा जाता है। 17वें क्वेश्चन का आंसर बी। नेक्स्ट 18वां क्वेश्चन, पुराणों की कुल संख्या कितनी है? और इस क्वेश्चन का जो चार ऑप्शन है 20, 16, 18 और 24। और इस क्वेश्चन का जो पुराणों की कुल संख्या है वो है 18। तो सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट 19वां क्वेश्चन, अर्जुन के धनुष का नाम क्या था? चार ऑप्शन भेद, गांडीव, धुर्विद और गुरविद। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी, गांडीव, जो कि अर्जुन के धनुष का नाम था। नेक्स्ट 20वां क्वेश्चन, नंदिनी गाय किस ऋषि के पास थी? और चार ऑप्शन है आपके पास ऋषि विश्वामित्र, ऋषि पाणिनि, ऋषि संदीपन और ऋषि वशिष्ठ। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है कि नंदिनी गाय थी वो ऋषि वशिष्ठ के पास थी। तो ये माहाभारत के टॉप 500 क्वेश्चन का पार्ट फर्स्ट था। और इसी तरीके से हम आगे सभी पार्ट में 20-20 क्वेश्चनों के सेट से टोटल 500 क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, जो कि आने वाले सभी स्पेशली हरियाणा गवर्नमेंट के एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट रहेंगे। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि लगातार ये क्वेश्चन और बाकी हरियाणा गवर्नमेंट से जुड़े हुए क्वेश्चन या मैथ और रीजनिंग के नोट्स प्रॉपर आपको मिलते रहें। और आप लगातार इस चैनल से जुड़े हुए हो, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।